Dear students, Platform of Learning यूट्यूब channel पर हम इस वीडियो में 8th क्लास की इंग्लिश सब्जेक्ट की Assessment Worksheet number 10 को सॉल्यूशन के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों Assessment Worksheet number 10। General instructions. This is an assessment worksheet based on the worksheet of previous weeks. All questions are compulsory. Now A part, answer the following questions from the poem The Last Bargain. यहाँ पर आपको द लास्ट बार्गेन पोएम से कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको उसके आंसर करने हैं। तो मैं एक बार आपको रिमाइंड करा देती हूँ, द लास्ट बार्गेन पोएम में क्या था। उसमें था कि एक पर्सन है जो कि अपने लिए मतलब एक बार्गेनिंग, एक सौदा करना चाहता है अपनी इच्छा से। वह तो सबसे पहले उसको एक राजा मिलता है जो कि उसको अपनी पावर दिखाता है कि मेरे पास बहुत पावर है तो तुम मेरे लिए काम करो, लेकिन वो उसको निगलेक्ट कर देता है। उसके बाद उसे एक ओल्ड मैन मिलता है जो कि उसको पैसों से भरा हुआ, गोल्ड से भरा हुआ एक थैला देता है, तो वह मनी के लिए उसको, उसको भी निगलेक्ट कर देता है। फिर उसको एक सुंदर लेडी मिलती है और कहती है कि तुम स्माइल के लिए मेरे साथ सौदा कर लो। तो वो सोचता है कि कुछ टाइम के बाद उसकी स्माइल भी लॉस्ट हो जाएगी, तो वो उसको भी निगलेक्ट कर देता है। कुछ देर के बाद जब वो आगे चलता है तो उसे समुद्र के पास एक बच्चा खेलता हुआ मिलता है जो कि सीपों से खेल रहा था। तो वह सोचता है कि यही वो है जो बिना किसी पैसों के, बिना किसी कीमत के आ, मेरे साथ मतलब आ, मुझे हैप्पीनेस देगा, मुझे खुशी देगा। तो वो उसके साथ अपनी आ, अपना टाइम स्पेंड करता है। तो बच्चों ये थी हमारी पोएम द लास्ट बार्गेन। देखिए अब यहाँ पर क्या क्वेश्चंस किए गए हैं। फर्स्ट है हु इज द स्पीकर। तो फर्स्ट है यहाँ पर who is the speaker in the poem. इन पोएम का स्पीकर, इस पोएम का स्पीकर कौन है, इस पोएम में कौन बोल रहा है? तो Rabindranath Tagore. Next second question, the old man offered the speaker a lot of money. Old man ने स्पीकर को बहुत सारा पैसा ऑफर किया। Why did he turn down the offer? फिर भी उसने ऑफर को मतलब मना क्यों कर दिया? The poet realise that money can not give him happiness. Poet ने को ने यह रियलाइज किया कि जो पैसा है वो उसको हैप्पीनेस नहीं दे सकता। When the money would be finished he would again be out of work. जैसे ही पैसा खत्म होगा वैसे ही उसे फिर से काम करना पड़ेगा। So speaker turn down the offer, इसलिए स्पीकर ने उसका ऑफर निगलेक्ट कर दिया। नेक्स्ट थर्ड है how did the speaker feel after taking to the child, after talking to the child on the beach. मतलब स्पीकर कैसा फील करता है जब वह बीच पर बैठे हुए बच्चे से बात करता है। After talking to the child on the beach the speaker felt extremely happy. वह बहुत ही ज़्यादा खुशी महसूस करता है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 4 पर। When what did the young lady offer him? Young lady ने उसको क्या ऑफर किया? Why did he refuse? और उसने उसे मना क्यों कर दिया? The young lady offered to hire him with a smile, but he refused the offer as her smile will fade away and will be melted into tears which will return into the dark.
यंग लेडी ने उसको अपनी स्माइल ऑफर की कि मैं खुशी के साथ, मतलब तुम्हें एक प्रसन्नता दूंगी, खुशी दूंगी, स्माइल दूंगी, लेकिन उसने उसको भी मना कर दिया क्योंकि उसने कहा कि स्माइल जो है वो कुछ टाइम के बाद फेड अवे, मतलब गायब हो जाएगी और वह आंसू में बदल जाएगी, टर्न्स इनटू टीयर्स, वह आंसू में बदल जाएगी, तो इसीलिए और वह उसे अंधेरे की तरफ ले जाएगी, इसलिए उसने उसको भी मना कर दिया। नेक्स्ट है find in the poem a line that matches the following. यहाँ पर आपको पोएम की एक लाइन लिखनी है, the king's might was not worth much but his power counted for naught. ठीक है, तो ये हमारी पोएम में से ही लाइन उठाई गई है, ये आप वहाँ से लिख सकती हैं। नेक्स्ट आइए बी पार्ट पर, answer the following questions from the chapter the Jody's fawn. This is Jody's fawn chapter से यहाँ पर आपको क्वेश्चन आंसर पूछे गए हैं, तो चलिए उनका आंसर करते हैं। फर्स्ट है what had happened to Jody's father. Jody के फादर को क्या हुआ था? तो जोडी के फादर को एक रेटल स्नेक ने किल कर दिया था, मार दिया था, काट लिया था। तो यहाँ पर लिखिए Jody's father had been bitten by a rattlesnake. Jody के फादर को एक रेटल स्नेक ने बिटन मतलब काट लिया था। नेक्स्ट है question number 7, why does Jody want to bring the fawn home. Jody fawn को घर क्यों लाना चाहता था? Jody wanted to bring the fawn home because he felt that they had killed the doe for their purpose and the fawn had been orphaned for no fault of its own. Jody यह जानता था कि उन्होंने, अ, जोडी फ़ोन को घर इसलिए लाना चाहता था क्योंकि वह बाद में फील कर रहा था कि उन्होंने उसकी मदर डो को अपने पर्पस के लिए यूज़ कर लिया है, किल कर दिया है, जबकि फ़ोन जो है उसका क्या मतलब, अ, इसमें उसकी क्या गलती है कि वो अनाथ हो गया। तो वह उसको अनाथ समझकर कि हमने इसकी मदर को मारा है, वह उसको अपने घर लाना चाहता था। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 8 पर, how does Jody know that the fawn is a male. Jody को कैसे पता था कि फ़ोन जो है वो मेल है? तो Jody knew that the fawn was a male because the spots on its body were all in a line. उसकी बॉडी पर जो स्पॉट्स थे वो सब एक ही लाइन में थे। His father had told him that on the body of a doe fawn the spots are in different direction. और यह बात उसको उसके फादर ने बताई थी कि स्पॉट्स जो हैं वो डिफरेंट डायरेक्शन में एक ही लाइन में हो तो वो मेल चाइल्ड होता है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 9 पर, why was Millville afraid to leave Jody alone. Millville उसको अकेला छोड़ने के लिए एफ्रेड डरा हुआ क्यों था? Millville was afraid to leave Jody alone because he thought Jody might get lost और get bitten by the snake. वह डरता था कि कहीं जोडी गुम ना हो जाए या कहीं उसको भी कोई सांप ना काट ले, इसीलिए मिलविल उसे अकेला नहीं छोड़ना चाहता था। नेक्स्ट आइए 10th पर, how did the fawn drink milk from the gourd. Fawn ने उस कटोरे में से दूध कैसे पिया? Jody poured milk into a small gourd. उसने, अ, मिल्क को छोटे से कटोरे में डाल दिया। He dipped his finger in the milk. उसने अपनी फिंगर को मिल्क में डिप किया and thrust them into the fawn soft wet mouth. और उसने उस फिंगर को, अ, फोन के मतलब गीले और सॉफ्ट मुंह पर लगा दिया, जिससे उसने सक किया और उसने दूध पी लिया।
नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सी पर। सी पार्ट में है राइट ए सी पार्ट में आइए, write a story imagine you saved an injured bird और एन एनिमल। आपको एक स्टोरी इमेजिन करनी है, लिखनी है कि आपको एक इंजर्ड मतलब घायल बर्ड या एनिमल मिलता है। You may use the words given in the box below. नीचे बॉक्स में आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, आप उन वर्ड्स को यूज कर सकते हैं। Give your story a suitable title, आपको उसका टाइटल भी लिखना है। तो वर्ड्स देखिए पहले क्या है, हेल्प्ड मतलब सहायता करना, वाउंडेड मतलब घायल, फर्स्ट एड बॉक्स जिसमें मतलब हम किसी का फर्स्ट एड करते हैं ना, छोटी छोटी दवाइयाँ होती हैं, कॉटन मतलब रुई, डिटोल, क्लीन मतलब साफ करना, एग्जामिन मतलब चेक करना, ऑफर फूड खाना खिलाना, वाटर पानी, लव प्यार, हैप्पी खुशी, टेक टुक केयर मतलब ध्यान रखना। तो यहाँ पर मैंने इसका टाइटल लिखा है caring and saving of an injured animal, कि हम एक इंजर्ड एनिमल की केयरिंग कर रहे हैं, सेविंग कर रहे हैं। तो देखिए मैंने क्या स्टोरी क्रिएट की है। One day while going to school, एक दिन जब मैं स्कूल जा रहा था, I helped a badly wounded puppy who was in a critical condition. मैंने एक घायल पपी की सहायता की, हेल्प की, जो कि एक बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में था, बुरी कंडीशन में था। No passer by was stopping to help it, कोई भी वहाँ से गुजरने वाला उसके लिए स्टॉप नहीं हो रहा था, रुक नहीं रहा था। सीइंग द डॉग, डॉग को देखकर I could not just ignore it, मैं उसे इग्नोर नहीं कर सका। I usually carry a first aid box with me, मैं हमेशा अपने पास एक फर्स्ट एड बॉक्स रखता हूँ। With the help of which I examine the wound and clean it with cotton and Dettol, और जिसकी सहायता से मैंने उसे चेक किया, उसके घाव को चेक किया, उसे साफ किया कॉटन और डिटोल से। आई ऑफर फूड, मैंने उसे खाना खिलाया, एंड वाटर टू ईट, और उसे पीने के लिए पानी दिया। It became happy with my care and love, वह मेरे प्यार से, मेरी केयर से बहुत खुश था। Since I did not want to leave the puppy at the mercy of fate, मैं उसे भाग्य के भरोसे छोड़कर जाना नहीं चाहता था। I took care of the dog as much as I can, मैंने डॉग का पूरी तरह से ध्यान रखा जैसे मैं रख सकता था। I felt so happy for saving the life of that puppy, मैं बहुत खुश था कि मैंने उस पपी की जान बचाई। तो बच्चों यहाँ पर आप भी कोई स्टोरी क्रिएट करके लिख सकते हैं। तो बच्चों ये था हमारी Assessment Worksheet का पूरा सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी बच्चों यदि आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.